हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीला और आप देख रहे हैं Nature With NEELA Hindi. Friends, आज मैं कलकत्ता से आ गई हूं महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र में यहाँ पे नाग, नागपुर जो है, नागपुर के अंतर्गत यहाँ पे है katol. Katol का mousambi बहुत ही फेमस होता है और इसीलिए मैं आज आई हूँ katol में। और यहाँ पे मनोज जी है हमारे साथ, वो आज आप लोगों को बताएंगे katol mousambi कैसा होता है, खाने में कैसा होता है, साल में कितनी बार होता है और कोई भी किसान भाई अगर इसको चाष के लिए लगाना चाहे तो उसको कितना प्रॉफिट हो सकता है या कितना लाभजनक ये katol gold mousambi का चाष है। तो चलिए हम लोग पहले मनोज जी से बात कर लेते हैं, उसके बाद उसका, उनका जो मादर का प्लांट है katol का, katol gold का, तो वो भी हम लोग देख लेंगे।
नमस्कार, अ, मेरा नाम मनोज जानराव जौंजाळ, मुक्काम पोस्ट katol, एट katol, तहसील katol, डिस्ट्रिक्ट नागपुर। मैं पिछले 18 साल से, अ, खेती कर रहा हूँ और वो भी, अ, नेचुरल कर रहा हूँ, जिसको हम, आप जनरल लोग ऑर्गेनिक बोलते हैं। हमारा जो एरिया है नागपुर, ये नागपुरी संतरा से जाना जाता है, लेकिन यहाँ पे और एक वेराइटी तैयार हो गई mousambi की, उसका नाम है katol gold और न्यूसेलर की एक सिलेक्ट, सिलेक्शन वेराइटी है और ये katol gold variety है। इसमें अभी बहुत सारे किसान सिर्फ विदर्भ की नहीं, महाराष्ट्र में ही नहीं तो बाहर तेलंगाना है, उसके बाद और राजस्थान है, बहुत सारे, अ, स्टेट में, अ, डिमांड है katol gold की, क्योंकि katol gold variety जो बहुत अच्छी वेराइटी है और इसका जो पौधा है ये हमारे, उसका जो संशोधन हुआ है हमारे katol में हुआ है। ये जो वेराइटी है ये katol में बनी है, इसलिए उसका नाम katol gold है और वही गांव का मैं हूँ। अभी ये आप देख रहे हैं ये मेरी nursery है। यहाँ पे हमारा जो ऑर्चर्ड है katol gold का, न्यूसेलर mousambi का, वहाँ से हम लोग बड लेते हैं और ये बडिंग होता है हमारा नवंबर दिसंबर में। और अभी सेलिंग के लिए ये जो सब पौधे हैं ये तैयार है। और हमारा जो मदर ब्लॉक है, मदर ब्लॉक हमारा, अ, पंजाबराव कृषि विद्यापीठ पीकेवी, यहाँ का जो रिसर्च सेंटर है स्टेट गवर्नमेंट का, वहाँ से हमने मदर ब्लॉक लाया है। और हमारा जो रूट स्टॉक है वो जम्बेरी और रंगपुर है, वो भी हमारे पास खुद का बीज है, हम बाहर से कुछ रोप वगैरह नहीं लाते, हमारा खुद रोप तैयार है, इधर रोप तैयार करेंगे, हमारा खुद का nursery लगाएंगे। तो ये katol gold की वेराइटी जो है दिन ब दिन किसानों में बहुत लोकप्रिय हो रही है और उसका जो साइज़ है यूनिवर्सल आता है, स्किन जो है katol gold की थिन रहती है और उसका जो मीठापन है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है। इस वजह से katol gold जो पौधे हैं katol gold, अ, वेराइटी के mousambi के, इसका बहुत डिमांड है। और मैं इसमें बहुत, अ, पिछले 6 साल से मैं nursery में काम कर रहा हूँ और ये सब पौधे हम लोग तैयार करते हैं और ये तैयार करने के बाद किसान लेके जाते हैं। अभी जो सीज़न चल रहा है ये पौधे लगाने का ही सीज़न है, तो मेरा यही द-, दरख्वास्त है किसानों को कि अगर mousambi में katol gold लगाए तो बहुत अच्छा है। वैसे मेरे पास न्यूसेलर वेराइटी भी है, वारंगल है, देशी वेराइटी गावरान जो बोलते हैं वो भी है। लेकिन मैं ये सुझाव देता हूँ कि katol गोल्ड एक बहुत अच्छी वैरायटी है और इसमें लगाने से किसान का बहुत फ़ायदा हो जाएगा।
फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे जो भी पौधा देख रहे हैं ये सभी katol गोल्ड mousambi का पौधा है और इसमें से फ्रूट ज़्यादा नहीं लिया जाता है, पौधा तैयार होता है। फिर भी देखिए सभी पौधे में फ्रूट लगा हुआ है और इसका साइज़ बहुत बड़ा साइज़ का होता है, क्योंकि अभी तो जुलाई का मतलब लास्ट वीक है, तो जुलाई के लास्ट वीक से अक्टूबर तक आप लोग सोच सकते हैं कि ये कितना बड़ा साइज़ में और भी आएगा। और इसका जूस बहुत अच्छा और मीठा होता है। अभी तो ये पका हुआ नहीं है, नहीं तो आप लोगों को मैं जूस को भी मतलब काट के इसको दिखाती कि कैसा है। और आज का जो वीडियो है ये वीडियो मतलब कोई भी पौधा सेल करना या आ, इसको क्या बोलते हैं, कोई बिजनेस पर्पस ये नहीं है, लेकिन ये है कि सही पौधा, सही वैरायटी, हमारे देश में भी बहुत सारा ऐसा वैरायटी है जिसके ऊपर हम लोग काम कर सकते हैं। और किसान भाइयों जो भी देख रहे हैं उनके लिए भी ज़्यादा ये ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग गार्डनर जो है एक दो पौधा लगाएंगे वो ख़राब होगा या डुप्लीकेट निकलेगा, उसमें हम लोगों को थोड़ा दुख होगा, लेकिन उतना ज़्यादा परेशानी नहीं होगा जितना कि किसान भाई को बीघा के बीघा ऊपर ज़मीन में ये लगाने से अगर भूल पौधा होगा तो उन लोगों को नुकसान होगा। तो चलिए जान लेते हैं। अच्छा दादा, आप बोलिए कि ये जो katol गोल्ड mousambi है तो ये साल में कितनी बार होता है?
हम्म। देखो, katol गोल्ड जो mousambi है साल में दो बार आ सकती है।
हम्म।
पहला बार है अम्बिया बार, जिसका फ्लावरिंग आता है फरवरी में, जनवरी फरवरी में फ्लावरिंग आता है और बेचने का जो टाइम है अभी अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर में बेच सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
दूसरा एक बाहर है, उसको बोलते हैं मृग बहार। तो मुर्गा बहार आता है जुलाई में, जैसा अभी जुलाई चल रहा है, ऊपर का पानी जैसा ही बरसात चालू हो जाती तो मृग बहार आता है।
हम्म।
वो हम मृग बहार फरवरी और मार्च में बेचते हैं। तो mousambi को दो बार आते हैं katol गोल्ड को, दो बार।
अच्छा। दो बार आता है। तो इसको अगर अ, कोई किसान अगर खेत में लगाएंगे तो उन लोगों को मतलब अ, साल में कितना प्रॉफिट हो सकता है इस katol गोल्ड mousambi को चाष करने में, मतलब खेती करने में?
देखो, katol गोल्ड mousambi अगर लगाई किसान ने तो तीन साल उसको फल नहीं ले सकते। तीन साल के बाद चौथे साल से वो फल लेगा। चौथे साल से उसको शुरुआत शुरुआत में थोड़ा कम आएगा प्रॉफिट, क्योंकि माल कम रहता है। तो एक पेड़ पे उसको लगभग बीस किलो अगर मिलता है mousambi, तो अगर तीस रुपये किलो है होलसेल रेट तो उसको छः सौ रुपये हो जाएगी। लेकिन बाद में जैसा जैसा उसका उम्र बढ़ता है, चार साल, पाँच साल, छः साल, छः साल के बाद पर एकड़ डेढ़ से दो लाख, कभी कभी ढाई लाख रुपए पर एकड़ मिलता है ये mousambi के, क्योंकि पौधा बड़ा होता है और फल ज़्यादा आते हैं।
हम्म, क्योंकि पौधा मैच्योर हो जाता है ना। हाँ।
फिर पचास किलो, फिर साठ किलो, फिर सौ किलो, मान लो सौ किलो एक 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 पौधे पे आ रहा है और तीस रुपये रेट है, तो उसका एक पौधे का हो गया तीन हज़ार रुपये।
हम्म।
और एक एकड़ में बैठते हैं लगभग दो सौ पौधे,
ठीक।
अभी कितना हो गया? तो एक एकड़ में 200 पौधा लग गया है और एक पौधे में अगर 100 किलो निकला तो तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार मल्टीप्लाई टू हंड्रेड तो छः लाख रुपये हो गया।
एक एकड़ में 200 पौधा लग जाएगा। अच्छा। हम्म। छः लाख।
तो ये ये कब होगा? ये बड़ा होने के बाद। इसलिए मैंने बताया कि पर एकड़ पहले स्टार्ट हो जाएगा पचास हज़ार रुपये एकड़, फिर साठ, फिर एक, फिर डेढ़ लाख, फिर दो तीन ऊपर चलेगा। तो ये कम से कम एक एवरेज पकड़ लो, ढाई लाख रुपए पर एकड़ मिलेगा।
अच्छा। अच्छा, और अगर पार एकड़ के हिसाब से ही हम लोग पकड़ लेते हैं, पार एकड़ में आपका खर्चा कितना आता है साल में इस katol गोल्ड mousambi के, मतलब इसमें कीड़ा मकोड़ा लगना या कोई दवाई देना या खाद देना, इसमें खर्च कैसा?
मेंटेनेंस के लिए जो खर्च है वो चालीस हज़ार रुपये, तीस से चालीस हज़ार रुपये पर एकड़ लगता है मेंटेनेंस के लिए।
पार एकड़ साल में।
लेकिन सा, साल में एक बार, साल में पूरा पूरे साल में तीस से चालीस हज़ार रुपये पर एकड़ खर्चा आएगा।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन जब हम पौधा लगाते हैं उस टाइम थोड़ा ज़्यादा खर्चा आता है, क्योंकि हम पौधा लाएंगे, पौधे का पैसा देंगे, ज़मीन तैयार करेंगे, बेड तैयार करेंगे, ड्रिप लगाएंगे, तो उसका खर्चा पर एकड़ एक सत्तर हज़ार रुपये पर एकड़ आता है, सेवेंटी थाउजेंड पर एकड़।
हम्म। अच्छा। और उसके बाद जो चालीस हज़ार रुपया पार एकड़ में खर्च होगा वो क्या प- हर ब- साल?
हर शुरुआत शुरुआत कम होगा, तीन साल तक चालीस हज़ार रुपये पर एकड़ नहीं लगेगा, पहले कम लगेगा बीस हज़ार रुपये एकड़।
हम्म।
फिर जैसा पौधा बड़ा बड़ा होता है और वो प्रोडक्टिविटी बढ़ती है उसकी, तब चालीस हज़ार रुपये एकड़ का खर्चा आएगा।
अच्छा।
तो फिर उत्पादन भी ढाई लाख तीन लाख तक मिलेगा।
अच्छा, तो अभी आपका जो mousambi जो है katol गोल्ड, उसके मादर प्लांट के क्या mousambi लगा हुआ है?
अभी mousambi का फ्लावरिंग आया था, अभी छोटी-छोटी mousambi है।
हाँ। अच्छा अच्छा।
अभी ये mousambi जो है ये आपको जैसा अक्टूबर नवंबर या फरवरी में बड़ी दिखेगी, अभी छोटी है mousambi।
अच्छा, तो चलिए आपका मादर प्लांट भी थोड़ा विजिट कर लेते हैं।
मदर प्लांट विजिट कर लो।
हाँ चलिए।
हाँ, मैं अभी जो ऑर्चर्ड है ये सिर्फ चार साल का है। अभी बड़ा ऑर्चर्ड उधर है, लेकिन वहाँ चल नहीं सकते क्योंकि बारिश बहुत हुई है। तो यहाँ पे अभी चार साल में भी mousambi लगाना लगना चालू हो गई। katol गोल्ड वेराइटी है ये। तो उसमें कुछ पौधे न्यू सेलर के भी है। तो ये ये जो ये साइज़ है ये बड़ा बड़ा बन जाता है यहाँ तक इतना, और इतना इतना बन जाएगा, ये बड़ा बन जाएगा। ये तो अभी शुरुआत है, ये अक्टूबर में बेचने को आएगा।
अच्छा, इसके पीछे भी ये सिक्की का चिन्ह है, है ना?
सीखिए ना क्या होता है।
ये ये जो सिक्का का मतलब, हाँ हाँ हाँ, वो ये, अच्छा अच्छा, ये क्या बड़ा होने के बाद अ, चला जाएगा या वैसा ही रहेगा?
हाँ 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 हाँ, ये mousambi में रहता ही है, वैसे रहेगा। नहीं नहीं, वैसा वैसे ये ऐसे ही रहता है, ये हर mousambi में रहता है, न्यू सेलर katol गोल्ड में रहता है।
अच्छा, सब में रहता है।
हाँ, सिक्के जैसा।
अच्छा, तो अ, मैं और एक बात आपसे पूछना चाहती हूँ कि अ, क्योंकि मैं वेस्ट बंगाल से आई हूँ, तो वहाँ का जो किसान है वो भी ये लगाना चाहते हैं, तो अ, हमारे वेस्ट बंगाल के वेदर के मतलब वेदर में क्या ये katol गोल्ड mousambi?
हम्म हम्म। देखो अभी का तेलंगाना में बहुत ज़्यादा पैमाने पे katol गोल्ड न्यू सेलर लग रही है, पहले नहीं लगती थी।
अच्छा अच्छा।
राजस्थान में संतरा नहीं लगता था, अभी लग रहा है, क्योंकि इसको सिर्फ थोड़ा बहुत टेम्परेचर होना और पानी होना, और जो ज़मीन है वो थोड़ा ब्लैक सॉइल होना,
हम्म।
अच्छा।
थोड़ा मीडियम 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 लाइट ज़मीन चलती है इसको। तो ये सब अगर बंगाल में है तो बंगाल में क्यों नहीं हो सकता है? हो सकता है। में नागपुर है और नागपुर को लग के katol है और katol में पूरा katol गोल्ड, न्यू सेलर, संतरा यहाँ का सब फेमस है। यहाँ मेरा हमारे यहाँ बहुत अच्छे पौधे बनते हैं और मैं पूरा सहयोग करूँगा बंगाल के किसानों का कि वहाँ mousambi अच्छे तरह से बढ़ जाए और उनको भी अच्छे पैसा मिले। मैंने तो पूरा जानकारी दे ही दिया है, लेकिन अगर क्योंकि NEELA जी यहाँ पे आई है हमारे katol में, उन्होंने पूरा स्टडी किया है, दो दिन रहते यहाँ पे रहकर पूरा बगीचे का स्टडी किया, nursery का स्टडी किया, उनको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई है। अगर किसी को ये संतरा mousambi के जो भी पौधे हैं, वेराइटी का हमारा हर वेराइटी है, अगर लगते हैं तो वो NEELA जी से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, वो मुझे कांटेक्ट करेंगे, मैं आपको भेज दूँगा। धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अभी आप लोगों ने देखा कि katol गोल्ड mousambi या न्यू सेलर क्या होता है और मनोज दा के मुंह से आप लोग सुन भी लिए कि उसको खेती करने से किसान भाइयों का कितना प्रॉफिट हो सकता है। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ जो नागपुरी संतरा है। नागपुरी संतरा जो है, देखिए यहाँ पे जो भी प्लांट जितना दूर तक आप लोगों को दिखाई दे रहा है सब नागपुरी संतरा का मादर प्लांट है और इसमें बहुत सारा नागपुरी संतरा हुआ भी है, लेकिन अभी ये कच्चा है। तो इसीलिए मैं ट्राई करूँगी ज़रूर कि अक्टूबर में फिर आने के लिए और इसका अगर पका हुआ फल आप लोगों को दिखाया जाएगा, ये मीठा कितना होता है उसके ऊपर एक वीडियो करने के लिए। और मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि ये जो सब मैं कह रही, कर रही हूँ, आज वेस्ट बंगाल से मैं इतने दूर चला आई हूँ, तो इसके पीछे, इसके पीछे एक स्वार्थ भी है। स्वार्थ ये है कि आप लोगों ने ये एक डेढ़ साल में NEELA को इतना प्यार दिया है और इतना विश्वास NEELA को करते हैं, तो उन्हीं की लालच में मैं आज इधर आई हूँ। और अगर आप लोगों को ये वीडियो, NEELA का वीडियो आप लोगों को अगर इन्फॉर्मेटिव लगे या कोई किसान भाई को इससे कोई भी हेल्प हो तो ज़रूर आप लोग इसको शेयर कीजिए, क्योंकि मैं वीडियो में कभी भी शेयर करने के लिए नहीं बताती हूँ, लेकिन इसको शेयर करने से किसान भाइयों को सुविधा होगा, लाभ होगा। तो बहुत सारा धन्यवाद। सभी स्वस्थ रहे, अच्छे रहे। Thank you.